अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की और वस्तार से मैट्रिक पास के लिए रेल्वे ने निकाली बंपर भरतिया नौक्री की तलाश कर रही युवाओं के लिए एहमसूश्णा मैट्रिक पास के लिए रेल्वे ने हाली में नौक्रियों का तौफा पेश किया है रेल्वे रिक्रूट्मेंट सेल मुम्मई ने फिटर, विल्डर, टर्नर, मशिनिस्ट, कॉार्पेंटर, पेंटर, मेक्यानिक, इलेक्रीजिन, वायरमैन, पाइप, फिटर, प्लम्बर, प्रोग्रामिंग एंड सिस्टेम एड्भिनिस्ट्रेशन, असिस्टेन्ट, इसके लिए इच्छो कोमिद्वार को आधिकारिक वेबसाइट rrc-wr.com पर जाकर आविदन करना होगा बिहार में कोबिड-19 के मिले 4000 से ज्यादा मामले स्वास पपा की तरफ से मिले जानकारी के नुसार बिहार में 22 दिन के पिशो 24 घंटे में कुल मिलाकर 4375 मामलों की पुष्टी हुई है जो इसके बाद बिहार में आक्टिव मरीजों की संक्यात 44907 पर पहुच गई है इसके साथ ही अगर हम प्रभावत जिलो की बात करें तो अररिया में 116, अर्वल में 36 औरंगबाद में 57, बांका में 36, बेगुसराय में 97, भागलपूर में 90, बोजपूर में 78, बकसर में 49, दर्भंगा में 82, इस्टमपारण में 122, गया में 190, गोपाल गंज में 145, इसके साथ ही 27 ऐसे मामले सामने आए हैं जो दूसरे राज्यों के हैं लेकिन इनके सांपल बिहार के अलग-लग जिलों में कलेक्ट किये गए हैं वहीं बिहार में बीते दिन के 25 गंटे में कुल मिलाकर 8,676 मरीज ठीक होकर घर वापस लोटे हैं वहीं बीते दिन के 25 गंटे में 1,4,514 सैंपल की जाज की गई है बिहार के PDS दुकानों का होगा सोशल ओडिट बिहार सरकार के तरफ से जारी किये गए आदेश के नुसार बिहार के लगभग 56,000 PDS दुकानों का सोशल ओडिट करने की तयारी हो रही है मिली जानकारी के नुसार सोशल ओडिट में PDS दुकानों में अनाज योजना के क्रियानवियन और लाभोकों की सहभागिता की स्थिती अनाज वितरन की मौजूदा विवस्था कितना कारगर सामाजिक आर्थिक रूप से वंचुत तबकों की अनाज योजना में भागितार योगी सुची सतरकतास समीतियों द्वारा किये गए कारे और शिकायत ने बारन अधिकारी द्वारा की गई कारवाही आधि को भी शामिल किया जाएगा मुख्यमंतरी नितीश कुमार ने प्रदेश भर में एक बिजली दर होनी की उठाई बांग प्लांट हाइड्रो एलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट के बारे में समीक्षा कि इसके लावा मुख्यमंतरी ने बैठक में निर्देश दिया है कि हर खेत तक सचाई का पानी पहुँचाने के लिए तेजी से काम करे पटना हाइकोट में आजसे शिर होगी गर्मी की चुटी, पटना हाइकोट में आजसे गर्मी की चुटीों के शिरवात होने होने वाली है जिसके तहत आज से अगले एक महीने यानी की बीच जून तक पटना हाइकोट के सबी कामकाज पूरी तरीके से aman रहेंगे, इसको लेकर पटना हाइकोट ने नोटिस भी जारी कर दिया है, पटना हाइकोट प्रसाशन की तरफ से जारी नोटिस के अनुसार। पटना हाई कोट में आज से शिर्होगी गर्मी की छुटी, पटना हाई कोट में आज से गर्मी की छुटियों के शिर्वात होने वाली है, जिसके तहत आज से अगले एक महीने यानि की 20 जून तक पटना हाई कोट के सभी कामकाज पूरी तरीके से बन रहेंगे, इसको लेकर पत्ना हाईकोट ने नोटिस भी जारी कर दिया है पत्ना हाईकोट प्रसाशन की तरफ से जारी नोटिस के अनुसार जरूरी मामलों की सुनवाई के लिए वेकेशन बेंच गठित की गई है जिसके तहट अब जरूरी मामलों की सुनवाई वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये की जाएगी अब काश के दौरान अधिवक्ता इफाइलिंग द्वारा केस दाखिल नहीं कर सकेंगे हाई कोट की वेकेशन बेंच में केबल जरूरी मामल लाइसन्स लेने वाले ज्वेलर्स ही आभूशनों की बिकरी कर पाएंगे यही कारण है कि बिहार में सिर्फ 1060 ज्वेलर्स ही हाल मार्किंग लाइसन्स भारी है और वही दुकान खोल पाएंगे इसे भी सराफा संग ने इस नई नियम को अगले साल से लागू करने के लिए केंड्रे मंत्री प्यूश गोईल बिहार के मुख्यमंत्री और भारतिये मानक ब्यूरो के डीजी को पत्र लिखा है जानकारों का कहना है कि बिहार में सराफा दुकानों का कोई सटीक आखड़ा नहीं है लेकिन अनुमान है कि लगभग 40,000 ज्वेलर्स से उपर हो सकते हैं अगर हॉल मार्किंग कानून लागू होता है तो बिना लाइसेंस वाली दुकाने बंद हो जाएंगी। राष्ट्री लिची अनसंधान केंद्र के निदेशक डॉक्टर शेष धरपांडे ने बताये कि जी आई टैग मिलने से शाही लिची की बिक्री में नकल या गरबडी की आशंकाए काफी कम हो जाएंगी। दशकों तक चला, 1944 में शुरू हुआ और 1963 में उनकी जान जाने के बाद समाप्थ हुआ एक फिल्म गीतकार के रूप में अलग-अलग पहचान बनाने वाले नेपाली ने चोवन फिल्मों में लगवग 300 गीत लिखे हैं। बिहार में मौनसून की होगी लेट एंट्री। बिहार में जहाएक तरफ 10 जून तक मौनसून की एंट्री की उमिद जताई जा रही थी। बही अब मौसम विज्यानिकों का कहना है कि यह अब धी और ज्यादा आगे बढ़ सकती है। जहानाबाद कांड को लेकर बिहार सरकार अब खटखटाएगी सुप्रीम कोट का दर्वाजा। जहानाबाद और वर्तमान अर्वल जिले के करपी थाने के सेनारी गाउं में 18 मार्च 1999 का है। एंजीसी ने बिहार ज्यारखन में बढ़ाई साधे चार हजार सीटें। बच्चे अब NCC में शामिल होकर अपने जीवन को नई उचाई अप्रदान कर सकते हैं। इंजीसी पतना के ग्रुप कमांडर, ब्रिगेडियर विनेश राणा और अन्य अधिकारियों ने रक्षा मंत्राले की तरफ से जारी निर्णाय का स्वागत करते वे कहा कि चात्र चात्राओं को NCC का लाव प्रदान करने के लिए बिहार और जहार खेंने देशाले को कुल 4,497 रिक्ति जे डी, जे डवलू रिक्तिया आवंटित करने का फैसला किया गया है, इसके साथ ही जिन्नी जी स्कूल में 500 क्या सबास चात्र चात्राओं का नाम अंकन है, वहाँ पर NCC का प्रसेक्षन कारे आरंभ किया जाएगा डॉक्टरों की लगातार जा रही जान को लेकर IMA बिहार ने जारी की जाँच कमीटी, COVID-19 के कहर के बीच बिहार एक ऐसा राज्य है, जहां पर काफी संख्या में डॉक्टरों की जान लगातार जा रही है, अब तक आए आकडों के नुसार बिहार में लगभग 90 से ज्याद डॉक्टरों की जान जा चुकी है, जो पूरे देश में सबसे जादा है, जिसको लेकर IMA बिहार की तरफ से जाँच कमीटी का अगठन किया गया है, जहां ये पता लगाया जाएगा कि आखिर क्या वजह है कि इतनी अधिक संख्या में चिकित्सकों की जान जा रही है, आप इसके साथ ही, IMA बिहार ने सरकार से जान गवाने वाले डॉक्टरों के लिए मुआवजे की मांग भी की है, पटना युनिवरसिटी के पूर्फ कुलपती के निधन पर मुख्यमत्री ने जुताया शोग भी तिदिन पटना युनिवरसिटी के पूर्फ कुलपती और प्र प्रख्यात श्रिक्षावित थे, उनके निधन से सेक्ष्णिक जगत में अपूर्णिय च्छती हुई है, मुख्यमत्री ने दिवंगत आत्मा के चेर शांती और उनके पलजनों को दुख के इस घड़ी में धैरेधारन करने की शक्ति प्रतान करने की ईश्वर से प्राफन जिसके तहट बांका के शंभूगंज के रहने वाले एक युवक ने लॉकडाउन में एक ऐसी आदर शादी की है, जिसने पूरे शेतर में चर्चा शुरू हो गई है, खुद बीडियो ने युवक से मुलाकात करके इस शादी की सराना की और पुरिस्कृत भी किया, इतना ह सुप्रीमो लालु प्रसाद यादफ को बीते दिन बड़ी रहात मिली है, जिसके तहर डियलेफ रश्वत मामले में, CBI के तरफ से लालु प्रसाद यादफ को क्लीन चिर दे दे गई है, आपकी जयानकारी के लिए आपको बता दे, CBI की आर्थिक अप्राध शाखा ने 2018 मे कतित भ्रसाचार को लेकर लालु और रियल एस्टेट डेवलापर डियलेफ समुह के खिलाफ प्रारम्बिक जान्च शुरू की थी, लालु यादफ पर आरोप लगाया था कि डियलेफ समुह मुंबई बांदरा स्टेशन के अपग्रेडेशन और नई दिली रेलवे बाहर ही चल रहे हैं, जारकर नाई कोर्ट ने भी उन्हें जमान दे दी थी पंडे ने कहा कि इसके तहट स्वास्ते विभाग द्वारा कई निर्देश जारी किये गहे हैं, इस आक्ट के तहट सभी नीजी और सरकारी स्वास्ते संसानों द्वारा ब्लाक फंगस की बिमारी का इलाज अभी उधस्तर पर किया जाएगा किसान सलाकारों के मांदे में हुआ इज़ाफा, किसान सलाकारों के मांदे और सुवधाव में बिहार सरकार ने व्रधी करने का अइलान किया हैं जिसके तहट प्रतिमा मांदे के रूप में क्रिशी सलाकारों को 1,000 रुपए, अधिक यानी की 13,000 रुपए मिलेंगे। इनका प्रमुकाम क्रिशे विभाग की योजनाओं के प्रचार प्रसार सत्यापन मिट्टी की जाच करवाना, खेती के लिए किसानों को बैंक से लोन दिलाने में मदद करना है। क्योंकि आज आपका ओन्नाइन सम्मधित मनी ट्रांसफर का काम अटक सकता है। करने के लिए आप IMPS सुवधा का लाब पहले की तरह ही उठा सकते हैं। क्योंकि आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कोविड-19 के वरतमान मामलों को देखते वे और ब्लाक फंगर्स की मामलों को देखते वे स्वास्ते वभाग ने चलन्त आर्टी-PCR वैन की विवस्था शुरू की है। जिसके बाद मुख्यमंत्री नितेश कुमार ने भी अपना बयान जारी किया है जिसके तहत रुआने कहा कि इस वैन के आजाने से ग्रामीन इलाकों में कोरोना जाच में सहुलियत होगी साथ ही लोगों को समय पर जाच रिपोर्ट भी मिल जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना जाच पर आने वाले खर्च को राजर सरकार वहन करेगी एक सांपल की जाच में फिलाल एक सांपल की जाच में छेसो उन्चास रुपए का खर्च आता है। बिहार के ग्रामेन इलाकों में ऑक्सिजन लेवल सही करने की होगी विवस्था। अफ्ग्रेड कर उसमें ICU बेड और वेंटिलेटर की वस्था की जाएगी जिसके तहट छेत्र के विकास के लिए जिलापरिसत को वित्यवर्ष 2020-22 में 15 वित आयोग के तहट पहले किष्ट के रूप में 2.54 करोर मिल चुके हैं। कि श्रानिवार को लगभग 1135 लोगों ने 100-100 लोगों का सहिट हस्ताक्षर कराकर लगभग 1 लाग से उपर लोगों का हरस्ताक्षर युक पत्र रास्ट्रपती को समप्रेशित किया है। कि इन सभी चेताबनी के बीच उन्होंने ये भी साफ कहा कि जैसे ही पपू यादव की रहाई की खबर आएगी वैसे ही इस कारिक्रम को बीच में भी रोका जा सकता है। के साथ ही आज पार्टी के प्रेदेश पदाधिकारियों एवं वभिन प्रकोष्ट के प्रदेश अध्यक्ष की वर्चूल बैठक आयोजित की गई है। के साथ टीका करन की तस्वीर शेयर करें और लोगों को प्रेरित करें इस कॉंटेस्ट में हिस्सा लेने के लिए आपको सबसे पहले mygov.in portal पर जाना होगा यहां login to participate टाब पर क्लिक करें जिसके बाद से registration details फिल करनी होगी इसको लेकर mygov इंडिया ने ट्विटर पर इसका ल करने वाली पहली महिला भारती ये बनी थी भारती अंतरिक शोद संसाने अंधर प्रदेश के श्री हरीकोर्ट स्पेस सेंटर में पूरी तरह से भारत में बने स्पेस शटल और LVTD को 2016 में लौंच किया था राजस्तानी भाशा के प्रसिद साहितकार का जन्मने 123 में आज ही का जवाब देते वे पने सर ने एक के बाद एक ट्वीट कर कहा कि भारती ये टीम इस वक्त अपने शांदार फॉर्म में है अगस्त में अगर विकेट टर्न लेगी तो दो स्पिनर के साथ भी टीम इंडिया से रीज़ी सकती है मौजुदा टीम के पास इंगलाइन को 50 से हर आने का मौका है एलिस्टर कुक के सन्यास के बाद इंगलिश टीम का टॉप ओर्डर उतना मज़ूत नहीं है इसरे टीम इंडिया इंगलाइन का क्लीन स्वीप कर सकती है पने सर ने आगे कहा कि अगस्त में मौसम गर्म रहने की संभावना है और मैं पिच्छ में सूखी होन कु काफी ज़्यादा फलफूल रहा है वहीं सरकाल और ट्विटर की बीच बढ़ती अन्बन को देखते वे ही कुने पहले ही सरकाल की तरफ से जारी किया गया दिशानर देश जारी कर दिया है कुने शनिवार को एक बयान में कहा कि उसके नीजी नीती उपियों के शर्ते औ पूछे ज़वाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत भाद धने वाद आप में से जिन्यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है सौरप कुमार, विकास कुमार, गीत भोजपूरी बिहार, आशिश कु इसके अरावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं मगर समय क्या भाफ के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहें उनकल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल को जिस प्रकार है आपके अनुसार ब्लाक फंगस को पैंडविंग घोश्रत करने का फैसला ब्लाक फंगस के मामलों में इंडियन तरनाने में मददकार साबित होगा या नहीं अपने जवाब हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताए इसके साथ ही आज के पस अतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अब्डेटे रहने के लिए हमारी योटिप चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक और नबाना ना भूले धन्यवार